सुबे गाउं का नजारा है, गाउं में हमारे गिहों की फसल हो रही है, उसमें पानी दिया जा रहा है फवारों से सुबे के साड़े ग्यारा बच्चरे हैं और ये हमारा चूला है और गाउं में जब भी आते हैं बड़ा अच्छा लगता है आज मेरी फ्रेंड्स आ रही हैं और वो यहां लंच करने वाली हैं और हम लोग मिलके चूले पे बाजरे की रोटी और दाल बनाने वाले मुंग की दाल पालग वाली चली घर का भी निजारा दिखा दूमें साथ के साथ तो यह हमारा पेड्रूम है और खूब हवा आती है यहां बाहर से सारा खेत दिखता है और यह सर्दियों में अच्छी धूप आती है गर्मियों में थोड़ा गर्म होता है और यह हमारा दूसरा बेडरूम है गाउं में आप जब रहते हो तो खुब अच्छी हवा आती है और खुब दोप आती है और अच्छा लगता है यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो यहां मेरे ने सब्जी बनाने के लिए चड़ा दी है यह है मूली की सब्जी और यहां पे बन रही है आलू मोगरी की सब्जी तो सब्जी हमें बनाकर रगतूंगी ताल और बाजे की रोटे हम उसी टाइम बनाएंगे यहां पठर पनीर की तियारी हो रखी है और यहां सुबे की सबजी है आलू बीन्स की और यहां गाने के साथ सारे काम हो रहे हैं और यह में फ्रेंड आ गई थी भार बिस्तार लगा दिया था तो यहां बन रही है दाल जब आप दाल दालते हैं चूले पे तो उपर जाग आता है तो उसको हमेशा हटा देने चाहिए तो वो हटा रहे हैं यहां चूले पे दाल बन रही है चूले की दाल बहुत टेस्टी बनती है दाल चड़ रही थी तो अदर मैने कड़ी चड़ा दे यहां चरगाओं के दूद के चाच की कड़ी और साथ में बाटे इसाथ में बाते हमने भर्मा मिर्चें, पेशन की मिर्चें और ये सब्जियां तो आपने देखी ले थी, मुली के पत्ते, मोगरी आलू, मटर पनी बन गया है, कडी बन रही है, और माठे तल ले जा रहे हैं, दाल हमारी बहार बन रही है, और फिर बनेंगे सोगरे, तो ये आज हम खाना खाने वा खाना वाना खाके फ्रेंट्स चलीगी, ये हमारी भैस और गाये, और ये बाहर का नजारा, गाउं में जबी भी आते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है, मजा आ जाता है, मेरी सैलियों को भी बहुत मजा आया, आज आपको कैसा लगा, आप जरूर बताईएगा, और ये आप चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, चलिए मिलती हूँ, किसी और वीडियो में, तब तक लिए राम राम, शब्बा खैर, अपना दिहान रखिएगा,